नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आपका स्वागत है। बच्चों, पिछले कक्षा में हम लोगों ने वर्ग पाँच में एक पाठ को देखा था और उस पाठ का नाम था टिपटिपवा, और वहाँ हमने उस कहानी को पढ़ा था और कुछ सवाल जवाब किए थे। वहाँ की जो गतिविधियाँ थी उसको अधूरा छोड़ा था। तो बच्चों, एक बार फिर से हम लोग थोड़ा सा कहानी याद करते हैं कि क्या हो रहा था। टिप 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 बारिश हो रही थी, है ना, और दादी के घर के छत से पानी टपक रहा था। लेकिन बच्चा जो था वो कहानी सुनाने की जिद कर रहा था। तो दादी जी बड़े खींच कर बोली, अरे टिपटिपवा से जान बचे तब ना कहानी सुनाऊं। तो बच्चे ने पूछा था कि दादी, ये टिपटिपवा होता क्या है? क्या ये शेर बाघ उससे भी बड़ा होता है? तो दादी ने कहा था, हाँ बचवा, इससे भी बड़ा होता है। तो तब तक क्या था कि घर के पीछे एक बाघ बारिश से बचने के लिए आकर खड़ा था और वो दादी पोते की बातें सुन रहा था और उसे ना बहुत डर लग गया, क्योंकि जब दादी ने कहा कि बाघ शेर से भी बड़ा होता है, ज़्यादा खतरनाक होता है, तो बाघ ने सोचा कि बाप रे, इतना खतरनाक है टिपटिपवा, भागो यहाँ से। और वो भाग कर जाकर नदी किनारे एक घास के उसमें झुरमुट में छुप गया। आपने देखा है बड़े बड़े घास होते हैं, उसमें कोई छुप भी जाए तो वो दिखाई नहीं देगा। तब तक एक भोला भी था उस गांव में, और वो भोला जो था बारिश में वो भी परेशान था, क्योंकि उसका गधा खो गया था और वो ढूंढ रहा था, सुबह से सुबह से ढूंढते ढूंढते परेशान था। तब तक उसकी पत्नी ने सलाह दिया कि जाइए पंडित जी के यहाँ चले जाइए और उनसे पतरा बचवा लीजिए, यानी पंचांग दिखवा लीजिए कि वो तो एकदम ज्ञानी आदमी है और उनको सब पता रहता है, आगे का पीछे का भविष्य भी जानते हैं। तो बेचारा पत्नी की बात सुनकर चला गया पंडित जी के पास, और पंडित जी भी बारिश से परेशान थे। क्या हो रहा था, उनके यहाँ घर के अंदर पानी, बारिश का जो पानी था वो जमा हो गया था और वो बड़े परेशान थे। वो पानी को उलीच उलीच कर, बर्तन से उलीच उलीच कर बाहर फेंक रहे थे और वो बड़े थक भी गए थे। तब तक भोला पहुंचा था और उसने कहा कि पंडित जी पंचांग देखिए और बताइए कि मेरा गधा कहाँ मिलेगा। अब पंडित जी गुस्से में बोले कि गधा का अता पता लिखा हुआ है क्या पंचांग में? जाओ ढूंढो कहीं गड्ढे में और कहीं इधर उधर गढ़ई में और कहाँ कहाँ जाके ढूंढ लो।
अब बेचारा भोला बड़ा हो गया परेशान कि पंडित जी भी नहीं बता रहे हैं, अब हम क्या करें। तो वो नदी के किनारे उसे लगा कि ज़रूर यहाँ कुछ है, और तब तक बारिश हो भी रही थी और थोड़ी शाम भी हो गई थी। और बेचारा गया वहाँ और उसे लगा कि मेरा गधा ही है। तो पहले तो वो परेशान था, तो गुस्से में एकदम खूब पीटा पहले, क्योंकि उसने हाथ में लठ भी ले रखी थी। याद है ना उस कहानी में कि उसने लठ उठाकर घर से वो चला था। तो पहले तो वो पिटाई कर दिया, उसे लगा कि मैं गधे को पीट रहा हूँ, और बाकी से पीट रहा था वो बाघ को, क्योंकि बाघ तो वहीं छुपा बैठा था। और जब पिटाई करने के बाद अब बाघ को लगा कि अब आ गया टिपटिपवा, अब तो मेरी खैर नहीं, अब तो मेरा जान ही चला जाएगा, अब चुपचाप जो ये कहता है करते रहो, तभी मेरी जान बचेगी। फिर क्या हुआ बच्चों, बेचारा बाघ चुपचाप कुछ भी चू चपड़ किए बगैर वो एकदम पड़ा रहा। और भोला ने क्या किया, उसका कान पकड़ा और ले चला अपने घर की तरफ। बाघ भी बेचारा चला जा रहा है, घर चला गया। और उसने क्या किया, अंधेरा तो था ही, भोला ने एक रस्सी लाई और बाघ को बांधकर खूंटे से बांध दिया कि अब ये कहीं भागेगा ही नहीं, पूरे दिन मुझे परेशान किया है इस गधे ने। अब हो गई शाम रात, उसके बाद वो क्या किया, सो गया। थक गया था पूरे दिन, जाकर सो गया। और सुबह हुई, पूरा गांव हैरान, पूरा गांव एकदम आश्चर्यचकित कि अरे भोला और उसके घर के आगे बाघ बंधा हुआ, बाप रे बाप, बाघ तो खुद इतना खूंखार होता है, वो भोला के घर के आगे आखिर बांधा तो बांधा किसने, और भोला के घर के आगे ये क्यों बंधा हुआ है। सब लोग आश्चर्यचकित और हैरान। और ये थी कहानी। बच्चों, हमने पिछले अध्याय में उसके शब्दार्थ भी देखे थे, कुछ प्रश्नों को भी हल किए थे और बहुत सारी बातें पूछी थी आपसे हमने। बताइए, आपको याद है? देखिए अपने पुस्तक में कौन-कौन से प्रश्न मैंने पूछे थे, देखिए। हाँ, और जो बचे हुए प्रश्न हैं उनको भी देखिए, क्योंकि अब हम लोग उन बचे हुए प्रश्नों को हल करेंगे और उसके बारे में बातचीत करेंगे और जानकारियाँ इकट्ठी करेंगे।
बच्चों, बारिश तो खुशहाली लाती है, लेकिन परेशानियां भी ले आई थी। तो फिर पंडित जी के घर जाते समय बताइए, भोला ने मोटा लठ साथ में क्यों ले लिया होगा? क्योंकि आपने अभी सुना कहानी में कि उसने मोटे लठ से पिटाई की थी बाघ की, गधा समझकर। तो पंडित जी के घर जाते समय भोला ने मोटा लठ साथ में इसलिए ले लिया था कि आप जानते हैं कि बरसात में भयानक जीव जंतु निकलते हैं, जैसे सांप, बिच्छू, है ना। तो इन जीव जंतुओं से रक्षा के लिए उसने लठ ले लिया होगा, या गधे पर अपना क्रोध उतारने के लिए लिया होगा, क्योंकि वो गुस्सा भी हो रहा था कि पता नहीं कहाँ चला गया सुबह से, क्योंकि उसने दिन भर भींगते हुए उस गधे की खोज की थी। वो गुस्सा भी था और उसने पिटाई तो कर ही दी थी। तो आप देख ही रहे हैं कि मोटा लठ जो था वो किस काम में आ गया। लेकिन सारे लोग गांव में लाठी इसलिए भी रखते हैं कि अगर कहीं पानी जमा हो तो उस पानी की गहराई का पता लगाने के लिए वो लाठी डालते हैं और देखते हैं कि यहाँ कितना गहरा पानी जमा है, कहीं डूबने लायक पानी तो नहीं है, या अगर सांप वाप निकल जाए तो उसे भगाने के लिए या मारने के लिए, इसके लिए भी उपयोग करते हैं। कभी-कभी लाठी से और भी बहुत सारे उपाय होते हैं, जैसे अगर कोई डूब रहा हो तो लाठी को आगे बढ़ाकर उसको पकड़ने के लिए कहते हैं और लाठी को खींच लिए और उसको बचा लिए। तो इसलिए सब लोग लाठी अपने साथ रखते हैं उस दौरान। ये तो थी लठ की बात। अब ये बताइए कि भोला पंडित जी के पास क्यों गया था? तो आपने कहानी में सुना, देखा भी कि भोला की पत्नी ने कहा था कि आप जाइए पंडित जी से पूछिए, क्योंकि पंडित जी तो बहुत ज्ञानी हैं, वो सब कुछ जानते हैं और उनके पास एक पंचांग भी होता है जिससे वो जोड़ घटाव करके पता कर लेते हैं कि कौन सा चीज़ कहाँ है, कौन क्या होने वाला है, है ना। और वो ये भी बता देते हैं कि कौन सा त्योहार, कौन सा ये आने वाला है। तो ये सब वो बताते रहते थे। तो उसको, उसकी पत्नी को ये भ्रम था कि पंडित जी ज़रूर बता देंगे कि मेरा गधा कहाँ है, इसीलिए उसने कहा था कि जाइए और जाकर पता कीजिए, और इसीलिए भोला पंडित जी के पास गया था। चलिए आगे देखते हैं कि बाघ टिपटिपवा के डर से कहाँ छिप गया था, बताइए। हाँ, जो नदी किनारे लंबी लंबी घास होती है ना, तो टिप बाघ टिपटिपवा के डर से एक तालाब के किनारे ऊंची ऊंची घास में छिप गया था। आपने देखा है कि घास कितनी लंबी लंबी हो जाती है बारिश के दिनों में, और उसमें कोई छुप कर बैठ जाए तो वो भी दिखाई नहीं देता है।
तो बाघ वहीं जाकर छिपा बैठा था और भोला ने समझ लिया था कि ये तो मेरा गधा है, मैं इसे ले चलता हूँ पकड़ के। और जैसे ही वो दिखा, शुरू कर दी उसकी पिटाई, क्योंकि वो गुस्से में था, ढूंढ रहा था दिन भर अपने गधे को, और पकड़ा गया कौन? बाघ, है ना। चलिए कुछ प्रश्न और हैं। अब बताइए बच्चों कि गांव वालों की आंखें खुली की खुली क्यों रह गई? तो गांव वालों की आंखें भोला के घर के बाहर खूंटे से बंधे बाघ को देखकर खुली की खुली रह गई थी। गांव वालों को इस बात का आश्चर्य हो रहा था कि भोला ने बाघ को क्यों बांध रखा है, और अगर बांधा है तो कैसे बांधा, आखिर बाघ बंधा कैसे? वो तो खुद इतना खतरनाक जानवर है, वो कैसे बंध गया और कैसे इसने उस उसको अपने कब्जे में ले लिया, वो भी बाघ को। ये तो बड़ी बहादुरी की बात थी, इसीलिए सारे गांव वाले आश्चर्यचकित थे। चलिए आगे देखते हैं। बच्चों, बारिश में दादी की झोपड़ी में पानी जगह-जगह टपक रहा था, तो दादी जी ने बारिश से बचने के लिए क्या किया होगा? दादी जी ने बारिश से बचने के लिए घर के उस भाग में चली गई होंगी जिधर पानी नहीं टपकता होगा, अथवा छप्पर पर घास फूस या प्लास्टिक पन्नी डलवा दी होगी ताकि उससे पानी रुका रह सके। तो कुछ ना कुछ तो उपाय जरूर किए होंगे। अब आप आपके अब आप या आपके मोहल्ले के लोग बारिश से बचने के लिए क्या क्या करते हैं? अब आपको बताना है बच्चों कि आप या आपके मोहल्ले के लोग बारिश से बचने के लिए क्या-क्या करते हैं, क्योंकि हम अथवा हमारे गांव मोहल्ले के लोग बारिश से बचने के लिए वर्षा ऋतु के आरंभ होने से पूर्व ही घर के छप्पर की मरम्मत करवाते हैं ताकि वर्षा के समय कोई परेशानी ना हो और सुखपूर्वक जीवन व्यतीत कर सकें। क्योंकि बारिश में क्या होता है, बहुत तेज़ जब बारिश होती है तो बहुत सारे जगहों में जहाँ नहीं भी पानी टपकना चाहिए वहाँ भी अपना रास्ता पानी बना लेता है और वो टपकने लगता है। तो इसलिए बहुत सारे गांव में जो घर होते हैं, जो खपरैल के होते हैं, फूस के होते हैं या टीन के होते हैं, वो सब लोग बारिश के पूर्व ही मरम्मत करवा लेते हैं ताकि वो परेशानी से बचे रह सकें।
आगे देखते हैं हम लोग। अब देखिए बच्चों, इस कहानी में बारिश से कई लोग परेशान हुए। बताइए उन्हें बारिश के कारण क्या-क्या परेशानियां हुई। अब आप शुरू से सोचना शुरू कीजिए और कहानी को शुरू से ध्यान से सोचिए कि सबसे पहले कौन आया था बच्चों? दादी। और कौन परेशान था? दादी। टिपटिपवा नाम किसने लिया था? दादी। तो दादी जो थी उनके छप्पर से पानी टपकने के कारण घर का सामान भींग गया और उनको परेशानी हो रही थी, सोने में भी बाधा पहुंच रही थी या उनका सामान भींग रहा था, गीला हो रहा था। तो सबसे पहले तो दादी को परेशानी हुई, ठीक है। फिर पंडित जी जो वर्षा के कारण उनके घर में पानी जमा हो गया था और दिन भर उन्हें पानी उलीचना पड़ा। आपने देखा है कि कभी-कभी आपके आंगन में भी पानी जमा हो जाता है, क्योंकि पानी निकासी का जो रास्ता होता है वो किसी चीज़ अगर के कारण अवरुद्ध हो गया, जाम हो गया, फंस गया, तो आंगन में पूरा पानी जम जाता है। तो हम लोग क्या करते हैं, जल्दी जल्दी उस रास्ते को खोलने की कोशिश करते हैं कि पानी निकल जाए। लेकिन अगर पानी निकलने का कहीं रास्ता ही नहीं हो तो हमें क्या करना पड़ेगा? उसी तरह पंडित जी की तरह पानी को किसी बर्तन से उलीच उलीच कर फेंकना पड़ेगा। इसलिए वो काफ़ी थक गए थे। तो बारिश के कारण पंडित जी भी परेशान थे। अब कौन है बच्चों बचा हुआ? बाघ। क्योंकि वर्षा के कारण ही बाघ को जान बचाने के लिए झोपड़ी के पीछे आना पड़ा और टिपटिपवा का नाम सुनकर वो तो पूरा भयभीत हो गया, है ना। और भोला के हाथों मार भी खानी पड़ी, क्योंकि उसे तो लगा कि अब आ गया टिपटिपवा और वही हमें मार रहा है, है ना। और बारिश के कारण बाघ भी परेशानी में पड़ गया। अब बचा भोला। वर्षा के कारण ही उसका गधा कहीं चला गया था और भोला को वर्षा में गधे की खोज करनी पड़ी, क्योंकि पानी में वो भीग रहा होगा। तो उसने भी सोचा होगा कि चलो कहीं सूखा स्थान देखकर वहीं रहा जाए। तो गधा कहीं चला गया था और भोला परेशान था उस गधे को खोजने में। और इस गधे को खोजने के चक्कर में उसने कितनी बहादुरी का काम किया, वो, वो बाघ को पकड़ लाया और पूरे गांव वाले आश्चर्यचकित रह गए।
तो भोला जैसा सीधा साधा व्यक्ति अनजाने में क्या कर बैठा, देखा आपने? हाँ बच्चों, आगे देखते हैं। बच्चों, अब आपको क्या करना है कि आपने देखा कि कौन सी घटना कब घटी थी और किस के बाद क्या-क्या हुआ था, तो आपको क्रम के आधार पर नंबर देना है कि कहानी में पहले क्या हुआ, फिर उसके बाद क्या हुआ। तो घटना के आधार पर क्रम में अंक दीजिए। मतलब आपको लिखना है कि पहली घटना कौन हुई तो एक लिखिए, दूसरी घटना जब जब हुई तो दो लिखिए। तो यहाँ जो दिए गए हैं, आपके पुस्तक में भी ये दिए गए हैं, तो इनको पढ़िए और देखिए कौन सी घटना पहले घटी थी। तो यहाँ जैसा कि आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, दादी की झोपड़ी में बारिश का पानी टपक रहा था। सबसे पहले तो यही घटना घटी थी, तो इसको आप एक नंबर दीजिए। उसके बाद दादी ने कहा टिपटिपवा बाघ से भी बड़ा होता है, ये दूसरी घटना थी, तो यहाँ दो लिखिए। फिर भोला ने अपने गधे का पता पूछने पंडित जी के पास गए, तो भोला अपने गधे का पता पूछने पंडित जी के पास गया, ये था तीसरा घटना। और चौथी घटना क्या थी बच्चों? बाघ टिपटिपवा के डर से तालाब के किनारे घास में छिप गया था, ये थी चौथी घटना। और उसके बाद अंत में क्या हुआ था बच्चों? भोला ने बाघ को गधा समझकर खूंटे से बांध दिया था। ये थी सबसे अंतिम घटना और कहानी यहीं खत्म हुई थी। तो समझ गए आप, है ना? ये था क्रम संख्या से घटनाओं को सजाना और इसके लिए आपने ये गतिविधि की। कैसा लगा बच्चों? इससे आपको कहानी दोबारा से फिर से सोचने का और याद करने का एक अवसर मिल गया। आपको अब कहानी भी बहुत अच्छे से याद हो गई होगी, है ना? आइए आगे देखते हैं। अब बताइए बच्चों, बाघ चुपचाप भोला के पीछे क्यों चलने लगा? और जो सही उत्तर है उस पर आपको सही का निशान लगाना है। यहाँ तीन वाक्य दिए गए हैं, जैसे बाघ भोला से डर गया था, बाघ ने सोचा भोला उसे टिपटिपवा से बचाएगा, और बाघ ने मोटे लठ को टिपटिपवा समझ लिया। तो बताइए क्या है सही? सही था कि बाघ भोला से डर गया था, क्योंकि अचानक ही तो मार पड़ने लगी थी, भोला की लठ बरसने लगी थी, है ना? तो इसीलिए बाघ भोला से डर गया था।
और इसलिए चुपचाप वो भोला के पीछे पीछे चलने लगा था। अब यहाँ कुछ मुहावरे दिए गए हैं, तो नीचे दिए गए मुहावरों का वाक्यों में प्रयोग करते हुए अर्थ आपको बताने हैं। बच्चों, तब तक के लिए हंसिए, मुस्कुराइए, खेलिए, कूदिए और खुश रहिए, पढ़ते भी रहिए। हाँ, तब तक के लिए नमस्कार।